हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सभी का Electron Academy में स्वागत है। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं Resistors के Colour Coding के बारे में। दोस्तों इस तरह के Resistors का इस्तेमाल बहुत सारे सर्किट्स में किया जाता है और हम सभी जानते हैं कि एक resistor का मेन काम है करंट के फ्लो को अपोजिशन देना, यानी कहीं से भी जब करंट फ्लो होता है तो resistor उस करंट के फ्लो में बाधा उत्पन्न करता है। ऑलराइट, पर आप जब ध्यान से देखेंगे तो ये पाएंगे कि इस resistor में कहीं पे भी इसकी वैल्यू मेंशन नहीं है, यानी ये resistor कितने ओम का है ये कैसे पता लगाया जाए। इस चीज को पता लगाने के हमारे पास दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि हम डायरेक्ट मेजरमेंट की मदद से इसको पता लगा सकते हैं। डायरेक्ट मेजरमेंट का क्या मतलब है, यानी मल्टीमीटर की मदद से हम डायरेक्टली इस रेजिस्टेंस की वैल्यू को नाप सकते हैं, जो कि एक्यूरेट मेथड है। और दूसरा मेथड होता है by the help of colour coding, यानी Colour Coding की मदद से भी इस resistor की वैल्यू को कैलकुलेट किया जा सकता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस resistor में यहाँ पे कुछ कलर बैंड्स बने हुए हैं, जैसे पहला कलर है ब्राउन, ब्लैक, रेड और फाइनली गोल्डन कलर का एक कलर बैंड बना हुआ है। दोस्तों इन Resistors के ऊपर ये जो Colour Coding की जाती है ये खास एक पैटर्न में की जाती है। तो आप देखेंगे कि जब भी हम लोग Colour Coding पढ़ते हैं तो हमेशा वो लेफ्ट टू राइट पढ़ी जाएगी। Resistor में जहां पे भी ये बैंड आपको पास-पास में नजर आएंगे उस हिस्से को हमेशा हमें लेफ्ट की तरफ रखना है और जो बैंड सबसे दूर होगा उसे हमें राइट की तरफ रख के इस Colour Coding को डिकोड करना होता है। अब हर एक कलर, यहाँ पे जितने भी कलर आपको दिख रहे हैं, हर एक कलर अपने आप में एक इंफॉर्मेशन हमें देता है। जैसे हर एक कलर के कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग एक नंबर असाइन करते हैं। ये नंबर क्या होते हैं ये सब हम बाद में पढ़ेंगे, पर बस अभी के लिए इतना मान लीजिए कि यहाँ पे जितने भी कलर्स हैं हर एक कलर एक नंबर को डिनोट कर रहा है। अब आपके मन में ये डाउट जरूर आ सकता है कि हम डायरेक्टली रेजिस्टेंस की वैल्यू क्यों नहीं लिख देते। मान लीजिए कि अगर मुझे इस resistor की वैल्यू लिखनी हो तो मैं 1000 ओम डायरेक्टली इसके ऊपर ऐसे क्यों नहीं मेंशन कर देता। दोस्तों ऐसा इसलिए नहीं किया जाता है because ये जो Resistors होते हैं ये साइज में काफी छोटे होते हैं, तो इन Resistors के ऊपर इनकी वैल्यू को लिखना थोड़ा मुश्किल होता है और अगर आप वैल्यू लिख भी दें तो उसे पढ़ना काफी मुश्किल होगा। इसी समस्या को दूर करने के लिए Colour Coding का इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए जानते हैं कि इस Colour Coding को हम लोग डिकोड कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हर एक कलर एक नंबर को डिनोट करता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप यहाँ पे देखें तो ब्लैक के आगे एक नंबर लिखा हुआ है 0, ब्राउन के आगे एक नंबर लिखा है 1, रेड के आगे नंबर लिखा है 2, ऑरेंज के आगे 3, yellow 4, green 5, blue 6, violet 7 and so on. मतलब हर एक कलर के लिए एक नंबर असाइन किया गया है। पर इन नंबर का मतलब क्या है और इनको हम इस्तेमाल कैसे करें, तो इसको इस्तेमाल करने के लिए हमें एक चीज पता होनी चाहिए, एक resistor पे जो Colour Coding की जाती है वो किस पैटर्न में की जाती है। एक resistor में जो Colour Coding की जाती है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, वो लेफ्ट टू राइट इस Colour Coding को पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले के जो कलर्स होते हैं वो हमें सिग्निफिकेंट डिजिट के बारे में बताते हैं, सिग्निफिकेंट डिजिट। इसके बाद के जो नंबर होंगे, सिग्निफिकेंट डिजिट्स के बाद के जो नंबर होते हैं वो हमें मल्टीप्लायर के बारे में बताते हैं, और सबसे लास्ट वाला जो बैंड होगा वो हमें किसके बारे में बताएगा, वो हमें टॉलरेंस के बारे में बताएगा। ये सब सुनने में मुश्किल लगेगा, पर एक बार जब आप इस Colour Coding को समझ लेंगे तो ये बहुत ईजी बन जाता है। दोस्तों मार्केट में जनरली अवेलेबल रेजिस्टेंसेस की बात करें तो वो आपको 3 बैंड, 4 बैंड, 5 बैंड और 6 बैंड में देखने को मिलते हैं। अब इन अलग-अलग बैंड्स में हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि कौन से कलर बैंड्स सिग्निफिकेंट डिजिट को डिनोट करते हैं और कौन से कलर बैंड मल्टीप्लायर डिजिट को डिनोट करता है और कौन सा कलर बैंड टॉलरेंस को डिनोट करता है। एग्जाम्पल के लिए शुरुआत करते हैं 6 कलर बैंड वाले रजिस्टर से। तो एक 6 कलर बैंड वाले रजिस्टर में जो total number of colour bands होंगे वो कितने होंगे, 6 होंगे। तो आप गिन सकते हैं यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 और 6। तो इस तरह से 6 कलर बैंड आपको इसमें देखने में मिल रहे हैं, राइट। तो एक 6 बैंड रजिस्टर में पहले के जो 3 कलर्स होते हैं वो क्या बताते हैं, पहले के 3 कलर्स आपको बताएंगे सिग्निफिकेंट डिजिट के बारे में, राइट। तो हम लिख सकते हैं एक 6 बैंड रजिस्टर में पहले के जो 3 बैंड है वो क्या बताएंगे आपको, सिग्निफिकेंट डिजिट बताते हैं। जबकि चौथा जो कलर है वो आपको क्या बताता है, मल्टीप्लायर बताता है। फोर्थ बैंड हमें क्या बताता है, मल्टीप्लायर बताता है, राइट। और फिफ्थ कलर बैंड जो होता है वो आपको टॉलरेंस लिमिट बताता है और फाइनल कलर बैंड जो छठा कलर बैंड होता है वो आपको टेम्परेचर कॉफिशिएंट बताता है। तो इस तरह से हमें हर एक कलर बैंड से अलग-अलग इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है। एक 5 बैंड रजिस्टर की बात करें तो 5 बैंड रजिस्टर में आपको पहले के जो 3 कलर बैंड है वो क्या बताएंगे, वो ऑब्वियसली आपके सिग्निफिकेंट डिजिट ही बताते हैं। चौथा जो कलर बैंड है वो आपको मल्टीप्लायर डिजिट बताता है और पांचवा जो कलर बैंड है वो आपको टॉलरेंस लिमिट बताता है। इसी तरह से एक 4 बैंड रजिस्टर की बात करें तो एक 4 बैंड रजिस्टर में शुरुआत के 2 जो कलर बैंड है वो आपको सिग्निफिकेंट डिजिट के बारे में बताते हैं, तीसरा जो कलर बैंड है वो आपको मल्टीप्लायर के बारे में बताता है और चौथा जो कलर है वो आपको टॉलरेंस लिमिट के बारे में बताता है। जबकि एक 3 बैंड रजिस्टर की जब हम बात करते हैं तो एक 3 बैंड रजिस्टर में जो हमारा शुरुआत के 2 कलर बैंड है वो हमें सिग्निफिकेंट डिजिट के बारे में बताएंगे, तीसरा जो कलर बैंड है वो हमें मल्टीप्लायर डिजिट के बारे में बताएगा या मल्टीप्लायर के बारे में बताएगा और इसमें टॉलरेंस को दिखाने के लिए कोई भी कलर बैंड नहीं है। तो अगर टॉलरेंस दिखाने के लिए कोई कलर बैंड नहीं है तो कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे तो उस रेजिस्टेंस का कितना टॉलरेंस होगा। जिसमें टॉलरेंस बैंड के लिए कोई भी कलर नहीं दिया गया है तो वहां पे हमें टॉलरेंस की लिमिट कितनी लेनी है, वहां पे हमें टॉलरेंस की लिमिट 20% लेनी है, राइट। चलिए अब एक एग्जांपल की मदद से इसको समझते हैं कि कैसे इस वैल्यू को कैलकुलेट किया जाता है। तो इसी एग्जांपल को देखते हैं। सबसे पहले हमें यह आइडेंटिफाई करना है कि ये कितने बैंड का रजिस्टर है, तो ये 4 बैंड का रजिस्टर है, ठीक है। तो एक 4 बैंड के रजिस्टर में शुरुआत के 2 जो कलर बैंड्स होते हैं वो हमें क्या बताते हैं, शुरुआत के 2 कलर हमें सिग्निफिकेंट डिजिट के बारे में बताते हैं। तो देखिए पहला कलर कौन सा है, पहला कलर है ब्राउन। तो ब्राउन के लिए हमें इस टेबल को रेफर करना होगा और टेबल में देखना होगा कि ब्राउन कलर के लिए सिग्निफिकेंट डिजिट की वैल्यू क्या है, यानी ब्राउन कलर को हमने क्या नंबर असाइन किया हुआ है। तो ब्राउन कलर अगर कहीं पे भी आपको दिखे तो हमें उसके बदले जो नंबर की वैल्यू लेनी है वो नंबर की वैल्यू लेनी है 1, राइट। तो यहाँ पे ब्राउन के लिए हम नंबर लिखेंगे 1। दूसरा कलर हमारा है ब्लैक, और ब्लैक कलर अगर सिग्निफिकेंट डिजिट वाले प्लेस पे यूज किया गया हो तो वहां पे हम जो वैल्यू लेते हैं वो वैल्यू लेते हैं जीरो। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू हम लिखेंगे जीरो, राइट। तो यहाँ पे हमने ब्लैक कलर को भी डिनोट किया। अब आप तीसरा कलर बैंड देखें तो तीसरा जो कलर है वो आपका रेड कलर है। तीसरा जो कलर बैंड होता है वो मल्टीप्लायर डिजिट बताता है। तो अगर रेड कलर मल्टीप्लायर डिजिट पे है तो यहाँ पे हमें क्या वैल्यू लेनी है, तो हमें वैल्यू लेनी है हंड्रेड, राइट। तो टेन को मल्टीप्लाई करना है हमें हंड्रेड से। सिंपल यही फॉर्मूला मैं फॉलो कर रहा हूँ। देखो पहले मैंने दो सिग्निफिकेंट डिजिट लिखे और फिर इसे मल्टीप्लायर से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। चौथा जो कलर बैंड है आपका, चौथा कलर बैंड हमें क्या बताता है, फोर्थ जो कलर बैंड है हमारा, ये यहाँ पे फोर्थ कलर बैंड हमें टॉलरेंस लिमिट के बारे में बताता है। तो फोर्थ कलर हमारा किससे डिनोट किया गया है, यहाँ पे फोर्थ कलर हमारे यहाँ पे गोल्डन कलर से डिनोट किया गया है। तो अगर गोल्डन कलर टॉलरेंस लिमिट वाले बैंड में है तो हमें कितना टॉलरेंस लेना है, तो हमें फाइव परसेंट टॉलरेंस लेना है। तो यहाँ पे पाँच प्लस माइनस पाँच परसेंट का हमारा टॉलरेंस हुआ। तो इस रेजिस्टेंस की वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करें तो वो कितनी आएगी, हज़ार प्लस माइनस पाँच परसेंट। यानी प्रैक्टिकली जब इस रेजिस्टेंस की वैल्यू को नापा जाएगा तो वो हज़ार से पाँच परसेंट ज़्यादा और हज़ार से पाँच परसेंट कम इस बैंड के बीच में होगी। तो लगभग ये वैल्यू कितनी होनी चाहिए, नौ सौ पचास ओम से लेके एक हज़ार पचास ओम के बीच में होनी चाहिए। इस, इस रेजिस्टेंस की एक्चुअल वैल्यू जब हम मेजर करेंगे तो इस रेजिस्टेंस की एक्चुअल वैल्यू नौ सौ पचास से एक हज़ार पचास ओम के बीच में आएगी। चलो तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं। सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि जो हमारा resistor है वो कितने बैंड का resistor है, तो ये हमारा फोर बैंड का resistor हुआ। फिर हमें सिग्निफिकेंट डिजिट्स को आइडेंटिफाई करना है। सिग्निफिकेंट डिजिट्स कैसे आइडेंटिफाई होते हैं, इन कलर्स की हेल्प से। तो एक फोर बैंड resistor में शुरुआत के दो कलर बैंड सिग्निफिकेंट डिजिट्स को दिखाते हैं। तो अगर आपका कलर है ब्राउन, तो ब्राउन कौन से सिग्निफिकेंट डिजिट को डिनोट करता है, ब्राउन डिनोट करता है वन को, जबकि ब्लैक किसको डिनोट करता है, ब्लैक डिनोट करता है जीरो को, राइट। मान लीजिए कि यहाँ पे जो पहला कलर है, ये पहला कलर ग्रीन होता तो हमारा सिग्निफिकेंट डिजिट क्या हो जाता, तो हमारा सिग्निफिकेंट डिजिट जो है वो पांच हम लेते हैं, राइट। तो कलर के हिसाब से जो भी कलर है उसके कॉरस्पॉन्डिंग का हमें सिग्निफिकेंट डिजिट लेना है। ऐसे ही मल्टीप्लायर में जो भी कलर हो, मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे मल्टीप्लायर में रेड के बदले ब्लू कलर अगर दिया होता तो इस रेजिस्टेंस की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? सिंपल प्रोसेस है, जैसे हमने पहले किया वैसे ही इसको कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए सिग्निफिकेंट डिजिट में तो नंबर सेम ही है। सबसे पहला जो कलर है वो ब्राउन है, तो ब्राउन के लिए हम कौन सा नंबर लेंगे, ब्राउन के लिए नंबर वन और ब्लैक के लिए है नंबर जीरो, राइट। और मल्टीप्लायर में आप देखेंगे तो मल्टीप्लायर में कौन सा कलर है, मल्टीप्लायर में ब्लू कलर है। तो ब्लू कलर अगर मल्टीप्लायर में हो तो हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, तो वन मेगा से हमें मल्टीप्लाई करना है। वन मेगा का क्या मतलब होता है, मेगा का मतलब होता है ten raise to power six, right. तो ten raise to power ten into ten raise to power six, ये इस रेजिस्टेंस की वैल्यू हुई। और टॉलरेंस पे गोल्डन कलर है तो उसका टॉलरेंस लेवल होगा प्लस माइनस पाँच परसेंट। तो इस तरह से हम लोग कलर बैंड को डिकोड करते हैं। दोस्तों अब आपके मन में ये डाउट जरूर आ सकता है कि इस टेबल को कैसे याद किया जाए, है ना, कि टेबल इतनी बड़ी टेबल याद कैसे होगी। पर ये टेबल को याद करने का एक आसान सा ट्रिक है जो आप में से ज्यादातर लोग जानते भी होंगे। इस टेबल को याद रखने के लिए हमें एक सेंटेंस याद रखना है, बीबी रॉय। तो बीबी रॉय कहाँ से आया? देखिए पहला अक्षर है ब्लैक, फिर है ब्राउन, फिर है रेड, ऑरेंज एंड येलो। तो यहाँ से मैंने बीबी रॉय उठाया। इसके बाद जी बी वी, राइट, तो जी बी वी, तो जी बी और वी। उसके बाद फिर से अगेन जी है एक और, एक और जी लिख दिया हमने, और फिर डब्ल्यू और जी, तो डब्ल्यू जी, और अंत में सिल्वर कलर है तो सिल्वर कलर के लिए हम लोग लिख देंगे एस। ओके, तो ये सेंटेंस बना क्या? सेंटेंस यहाँ पे बनेगा बीबी रॉय, बीबी रॉय किसी इंसान का नाम मान सकते हैं, तो बीबी रॉय, तो black brown red orange yellow, BB Roy of great Bengal. तो BB Roy of great Bengal, तो ग्रेट यहाँ से जी से कौन सा कलर है? ग्रीन, और बी से है ब्लू। तो फिर से रिपीट कीजिए, BB Roy of great Bengal had a very good wife. तो यहाँ से आपको कलर का पूरा सीक्वेंस याद हो जाएगा। फिर से रिपीट कीजिए, BB Roy great Bengal very good wife gold and silver. तो ये छोटा सा सेंटेंस आपको याद रखना है। इसके बाद इन कलर्स के आगे इनके नंबर लिख दीजिए। नंबर कहाँ से शुरू होते हैं? नंबर शुरू होता है जीरो से, तो zero one two three four five six seven eight और नाइन। तो यहाँ तक नाइन तक नंबर हो गए। अब गोल्ड और सिल्वर जो होते हैं, गोल्ड और सिल्वर आप ध्यान से देखेंगे तो गोल्ड और सिल्वर हमेशा टॉलरेंस को दिखाने के लिए ही इस्तेमाल किए जाते हैं। गोल्ड और सिल्वर सिग्निफिकेंट डिजिट्स में इस्तेमाल नहीं किए जाते, तो इसीलिए गोल्ड और सिल्वर हमेशा टॉलरेंस लिमिट के लिए ही इस्तेमाल करेंगे, तो इसीलिए इसके आगे कोई नंबर नहीं लिखना है। तो फिर से स्टेटमेंट को रिपीट कीजिए, BB Roy great Bengal very good wife wears gold and silver, right. तो बीबी रॉय एक इंसान है जिसकी बहुत एक सुंदर पत्नी है जो कि गोल्ड और सिल्वर पहनती है। अब टॉलरेंस लिमिट की बात जब बात करेंगे तो गोल्ड का जो टॉलरेंस लिमिट होता है, गोल्ड कलर का टॉलरेंस लिमिट पाँच परसेंट होता है, सिल्वर कलर का टॉलरेंस लिमिट दस परसेंट होता है। और अगर आपका जो रेजिस्टेंस है उसमें चौथा बैंड में कोई कलर ही ना दिया हो, मतलब चौथा बैंड ना हो, तो हमें जो टॉलरेंस लेना होता है वो क्या लेना होता है? ऐसी परिस्थिति में हमें टॉलरेंस लेना है बीस परसेंट, यानी एक थ्री बैंड Resistor में जो टॉलरेंस होगा आपका वो हमेशा बीस परसेंट मान के चलना है, ठीक है। ओके, तो यहाँ तक तो हमने क्या समझा कि सिग्निफिकेंट डिजिट को कैसे डिनोट किया जाता है, यानी इन कलर में से कोई सा भी कलर जब सिग्निफिकेंट डिजिट वाली प्लेस पे हो तो हमें नंबर को कैसे भरना है। इसके बाद की जो समस्या आती है वो क्या आती है, अगर ये कलर मल्टीप्लायर डिजिट पे हो, यानी इन मल्टीप्लायर डिजिट को कैसे याद रखना है कि ब्लैक की वैल्यू वन लेनी है, ब्राउन की वैल्यू टेन लेनी है, तो इसको कैसे याद करते हैं? इसको याद करने का भी आसान तरीका है। सिंपली ये जो डिजिट है यही डिजिट को आप क्या करना है, इसी डिजिट को हमें टेन की पावर में लिखना है। तो टेन की पावर में कैसे लिखेंगे, यहाँ पे थोड़ी सी जगह बना देते हैं। जैसे अगर आपका जो ब्लैक कलर है वो मल्टीप्लायर डिजिट में हो तो इसे हमें टेन की पावर जीरो लेना है, राइट। ब्राउन अगर मल्टीप्लायर डिजिट में हो तो इसे हमें टेन की पावर वन लिखना है। रेड अगर हमारा मल्टीप्लायर डिजिट में हो तो इसे हमें टेन की पावर टू लिखना है। ऑरेंज को टेन की पावर थ्री, टेन की पावर फोर, टेन की power five, six, seven, eight and nine. तो यहाँ तक आपका टेन की power zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, यानी हर एक कलर को हमें जो भी उसका सिग्निफिकेंट डिजिट था मल्टीप्लायर में उसे हमें टेन की पावर के फॉर्म में लिखना होता है। अगर मल्टीप्लायर में गोल्ड और सिल्वर है तो हमें क्या वैल्यू लेनी है, मल्टीप्लायर में अगर गोल्ड और सिल्वर हो जाए तो गोल्ड के लिए मल्टीप्लायर हमें जीरो पॉइंट वन लेना होता है और सिल्वर के लिए जो मल्टीप्लायर होता है वो जीरो पॉइंट जीरो वन होता है। तो इस टेबल को आप खुद से दो तीन बार लिखेंगे तो आपको ये बहुत आसानी से याद हो जाएगा। टॉलरेंस लिमिट को दिखाने के लिए जनरली गोल्ड या सिल्वर कलर का इस्तेमाल होता है, राइट। और अगर इन दोनों में से कोई कलर नहीं है तो वहाँ पे तो वो नन होगा, तो उसमें हमें ट्वेंटी परसेंट टॉलरेंस लिमिट लेनी होती है। इसके अलावा अगर कोई दूसरा कलर है तो आप इस टेबल को भी रेफर कर सकते हो। I hope ये ट्रिक आप लोगों को पसंद आई होगी और ये टेबल भी आपको समझ में आई होगी जिसकी मदद से हम लोग Colour Coding को डिकोड करना समझ सकते हैं। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स लेके देखते हैं और अपनी अंडरस्टैंडिंग को और बढ़िया बनाते हैं। तो पहला ये resistor है आपके पास, तो कोशिश कीजिए कि आप अपने आप से टेबल खुद से बनाएं और इस resistor की वैल्यू को कैलकुलेट करने की कोशिश करें। तो वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए और खुद से इस resistor की वैल्यू को कैलकुलेट कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि इस रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी। आशा करता हूं कि आपने इस वैल्यू को कैलकुलेट किया होगा। तो अभी हम थोड़ी चीटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपकी सुविधा के लिए दोबारा से यहाँ पे टेबल दिखा दिया है। तो देखिए सबसे पहले हम ये आइडेंटिफाई करेंगे कि, कि ये कितने बैंड का resistor है। तो ये एक फोर बैंड का resistor है। तो एक फोर बैंड के resistor में शुरुआत के दो जो कलर होते हैं वो सिग्निफिकेंट डिजिट को दिखाते हैं, तीसरा जो कलर बैंड होता है वो हमें मल्टीप्लायर डिजिट को भी दिखाता है और चौथा जो कलर है वो हमें टॉलरेंस को दिखाता है। तो हमारा फॉर्मूला क्या था रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करने का, सिग्निफिकेंट डिजिट इंटू मल्टीप्लायर और प्लस माइनस टॉलरेंस। ओके, तो सिग्निफिकेंट डिजिट्स पहचानिए। सिग्निफिकेंट डिजिट, पहला जो सिग्निफिकेंट डिजिट है वो हमें ग्रीन कलर से मिलेगा। तो ग्रीन कलर अगर सिग्निफिकेंट डिजिट पे हो तो हमें क्या वैल्यू लेनी है, पहला हमारा जो सिग्निफिकेंट डिजिट है that is five. Okay, next significant digit देखते हैं। नेक्स्ट सिग्निफिकेंट डिजिट देखने के लिए हमें ब्लू कलर देखना होगा। ब्लू कलर पे अगर आप देखें, ब्लू कलर हमें कौन सा नंबर देता है, ब्लू कलर हमें नंबर देता है नंबर सिक्स, राइट। तो यहाँ पे ब्लू कलर का नंबर आया नंबर सिक्स। तो यहाँ पे हमें दोनों सिग्निफिकेंट डिजिट मिल गए। तो 56 हमारा सिग्निफिकेंट डिजिट आया। अब इसके बाद तीसरा कलर हमें क्या देगा, तीसरा कलर हमें मल्टीप्लायर देगा। हमें यहाँ पे मल्टीप्लायर कितना लेना है, ऑरेंज के लिए जो मल्टीप्लायर होता है वो होता है हजार, यानी टेन रेज़ टू पावर थ्री, है ना। मैंने क्या बताया था आपको, ten raise to power zero, ten raise to power one, ten raise to power two, ten raise to power two और टेन रेज़ टू पावर थ्री। तो यहाँ पे मुझे मल्टीप्लायर भी मिल गया ten raise to power three, right. अब प्लस और माइनस टॉलरेंस, टॉलरेंस बैंड में अगर आप देखें तो टॉलरेंस बैंड में अगर आप देखें तो गोल्डन कलर से इसके टॉलरेंस को दिखाया गया है। तो गोल्डन कलर से टॉलरेंस दिखाने का क्या मतलब है, अगर टॉलरेंस लिमिट के लिए गोल्डन कलर यूज किया गया है तो इसका यह मतलब है कि आपके रेजिस्टेंस की जो टॉलरेंस लिमिट है वो क्या है, plus minus five percent. Plus, plus minus five percent tolerance में ले लेते हैं, तो प्लस माइनस फाइव परसेंट हमारी टॉलरेंस लिमिट हुई। तो इस रेजिस्टेंस की एक्चुअल वैल्यू क्या आएगी, इस रेजिस्टेंस की जो एक्चुअल वैल्यू होगी वो 56 किलो ओम और प्लस माइनस फाइव परसेंट टॉलरेंस हो गया इसका। यानी प्रैक्टिकली जब हम इस रेजिस्टेंस की वैल्यू को नापेंगे तो वो 56 किलो ओम से 5% ज़्यादा भी हो सकती है और 56 किलो ओम का 5% कम भी हो सकती है। प्रैक्टिकली वो वैल्यू इस रेंज के बीच में रहेगी। तो टॉलरेंस लिमिट हमें क्या बताता है कि actual value of that resistance will be in between this range. चलिए सेकंड एग्जांपल लेते हैं। सेकंड एग्जांपल में सबसे पहले आइडेंटिफाई कीजिए कितने बैंड का resistor है। तो ये 5 बैंड का resistor है। तो एक 5 बैंड के resistor में हम जानते हैं कि पहले 3 कलर जो होते हैं वो कौन से कलर होते हैं, वो हमारे सिग्निफिकेंट डिजिट को दिखाते हैं, जबकि चौथा जो कलर बैंड होगा वो हमें मल्टीप्लायर डिजिट देगा और फाइनल कलर बैंड जो होता है हमारा वो क्या दिखाता है हमें, फाइनल कलर बैंड हमें टॉलरेंस लिमिट बताता है। चलिए तो सबसे पहले सिग्निफिकेंट डिजिट्स के लिए देखते हैं। पहला कलर है ब्राउन, तो ब्राउन के लिए सिग्निफिकेंट डिजिट कौन सा है, बिल्कुल सही पहचाना आपने, ब्राउन के लिए जो सिग्निफिकेंट डिजिट होता है वो होता है 1, तो यहाँ पे 1 लिख देते हैं, तो यहाँ पे आया 1। ब्लैक के लिए सिग्निफिकेंट डिजिट क्या है, ब्लैक के लिए सिग्निफिकेंट डिजिट आप देखिए तो ब्लैक के लिए सिग्निफिकेंट डिजिट है 0, तो ब्लैक के लिए हम 0 लिख देते हैं। अगेन तीसरा सिग्निफिकेंट डिजिट भी ब्लैक से दिखाया गया है, तो हमारा तीसरा सिग्निफिकेंट डिजिट भी क्या होगा, 0 ही होगा, राइट। तो यहाँ से हमें तीनों सिग्निफिकेंट डिजिट मिल गए, यानी हमारा सिग्निफिकेंट डिजिट है 100, तो रेजिस्टेंस में हमारे सिग्निफिकेंट डिजिट की वैल्यू हो गई 100 मल्टीप्लाई बाय मल्टीप्लायर, यानी चौथा कलर जो है हमारा जो मल्टीप्लायर डिनोट कर रहा है वो है रेड कलर, और रेड कलर अगर मल्टीप्लायर पे हो तो हमें मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या लिखनी है, बिल्कुल सही गेस किया आपने, ten raise to power two यानी 100। तो मल्टीप्लायर पे मैं लिखता हूँ 100, ओके। और टॉलरेंस लिमिट, टॉलरेंस लिमिट पे आप देखें तो टॉलरेंस लिमिट पे यहाँ पे ब्राउन कलर टॉलरेंस लिमिट के लिए दिखाया गया है। तो अगर ब्राउन कलर टॉलरेंस लिमिट पे हो तो हमें टॉलरेंस लिमिट कितनी लेनी है, ब्राउन कलर अगर टॉलरेंस लिमिट पे होता है तो टॉलरेंस हमें 1% लेना है। तो यहाँ पे हमारा टॉलरेंस जो है वो है 1%, यानी ये जो हमारा 5 बैंड वाला resistor है ये इस 4 बैंड वाले resistor से बढ़िया resistor है। क्यों? क्योंकि इस resistor की जो टॉलरेंस लिमिट है वो पिछले वाले रेजिस्टेंस से कम है। तो टॉलरेंस लिमिट कम होगी, इसका मतलब आपका जो resistor है उसकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा एक्यूरेट होगी, वो ज़्यादा सटीक होगी, ठीक है। तो इस resistor की अगर हम वैल्यू कैलकुलेट करें तो कितनी आएगी, रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी होगी, 10 किलो ओम प्लस माइनस एक परसेंट का हमारा टॉलरेंस हो। तो इस तरह से हमने ये दो प्रैक्टिकल एग्जांपल देखे कि कैसे हम लोग एक resistor की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये टेबल पढ़ना आपको समझ में आया होगा, आपको ये टेबल याद करने का ट्रिक भी समझ में आया होगा। अगर आपके कोई भी क्वेरीज हैं तो आप अपने क्वेरीज को कमेंट करके बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपके क्वेश्चंस को आंसर कर सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।